हाय गाइस, एक बार फिर यहाँ पर polkadot से रिलेटेड एआई की एक बड़ी टिप्पणी हमें देखने को मिली है। इसी के साथ में polkadot से रिलेटेड ही यहाँ पर काफी सारे अच्छे Price प्रेडिक्शंस लगाए जा रहे हैं और कहीं ना कहीं ethereum ईटीएफ से रिलेटेड नेगेटिव सेंटिमेंट्स का मार्केट में polkadot पर एक अच्छा खासा इफेक्ट हमें देखने को मिल रहा है। इसी के साथ में 2024 के लिए यहाँ पर $25 से लेकर तो $50 जाने तक के Price प्रेडिक्शन हमें देखने को मिल रहे हैं। काफी बढ़िया Price prediction यहाँ पर dot coin से रिलेटेड आ चुके हैं, जहां पर एक्सपर्ट्स के हिसाब से इस समय पर polkadot में इन्वेस्ट करने का लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए ये आखिरी मौका है। इसके बाद आपको मौका नहीं मिलेगा, उसका भी रीजन आपको यहाँ पर डिटेल में समझने को मिलेगा इस वीडियो के अंदर। तो मेक श्योर आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। इसी के साथ में crypto से रिलेटेड ऐसे वीडियोस को देखते रहने के लिए आप हमारे चैनल द crypto Byte को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही में यहाँ पर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर प्रीमियम सिग्नल्स आपको फ्री में हम प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस ग्रुप का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप जाके ज्वाइन जरूर करें। हेलो दोस्तों, welcome to the crypto byte और आज हम लोग बात करने वाले हैं polkadot यानी कि dot coin के बारे में। दोस्तों dot coin की फिलहाल की सिचुएशन की जहाँ तक बात की जाए तो ये कॉइन 570 रुपीस के आसपास चल रहा है। इससे रिलेटेड दस हज़ार जाने के Price प्रेडिक्शंस लगाए जा रहे हैं। सौ डॉलर का तो मिनिमम Price prediction हमें देखने को मिलता है, उससे भी काफी ज्यादा ऊपर आपको ये कॉइन जाता दिखाई देगा। एक्सपेक्टेड है यहाँ पर कि 364 डॉलर्स को भी आपको ये कॉइन टच करता दिखाई दे सकता है। अब इन सारी चीजों के बारे में सबसे पहले आज हम बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर ईटीएफ अप्रूवल की जहाँ तक बात की जाए तो ethereum ईटीएफ अप्रूवल से रिलेटेड काफी सारी अपडेट्स आती दिखाई दे रही है। यहाँ पर नेगेटिव सेंटिमेंट्स क्रिएट किए जा रहे हैं ethereum ईटीएफ अप्रूवल से रिलेटेड, जहां पर एसईसी काफी सारे हर्डल्स क्रिएट करती दिखाई दे रही है इस ईटीएफ अप्रूवल पर। अब यहाँ पर जैसा कि हम जानते हैं कि polkadot ethereum किलर माना जाता है और ethereum का आज के समय में सबसे पहला और सबसे बड़ा कॉम्पिटिटर है। अगर यहाँ पर ethereum से रिलेटेड नेगेटिव अफवाहें फैलाई जा रही है या फिर नेगेटिव सेंटिमेंट्स क्रिएट हो रहे हैं तो कहीं ना कहीं यहाँ पर polkadot भी एक अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ पर गेन करेगा। इसी वजह से polkadot का Price इंक्रीज हो रहा है और कहीं ना कहीं इससे रिलेटेड पॉजिटिव सेंटिमेंट्स भी मार्केट में क्रिएट हो चुके हैं। तो यहाँ पर ये एक बड़ा रीजन है जिसके कारण ethereum ईटीएफ अप्रूवल ना होने का polkadot को काफी ज्यादा फायदा होगा। वहीं पर 2024 की जहां तक बात की जाए तो $25 से लेकर तो $50 के Price prediction हमें देखने को मिलते हैं और एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि 2025 में ये कॉइन आपको मैक्सिमम $364 को भी जाता दिखाई दे सकता है। अब क्या सच्चाई है इस Price prediction में, उसके बारे में हम जान लेते हैं। एआई का यहाँ पर यह दावा है कि ये कॉइन टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से काफी अच्छा Price prediction रखता है। 2024 के लिए मैक्सिमम Price prediction $12 के आसपास लगाया गया है टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से। 2025 में $18 के आसपास और 2033 तक आपको ये कॉइन $364 के आसपास जाता दिखाई देगा टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से। वहीं पर काफी सारे एक्सपर्ट्स ये मानते हैं कि 2024 का जो मैक्सिमम Price prediction आपको देखने को मिलेगा इस कॉइन से रिलेटेड, वो लगभग $25 से लेकर तो $50 के आसपास जाता दिखाई देगा। इस तरह की चीजें आपको देखने को मिल सकती है और एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि मिनिमम 2025 में बुल रन की शुरुआत में आपको ये कॉइन मिनिमम हंड्रेड डॉलर्स को पार करता दिखाई देगा। इसके 2021 के ऑल टाइम हाई की तरफ अगर हम ध्यान दें तो फिफ्टी फाइव डॉलर्स का इसका ऑल टाइम हाई है 2021 के अंदर। एक्सपेक्टेड है कि अपने ऑल टाइम हाई को तो ये आराम से ब्रेक करेगा ही और और भी ज़्यादा ऊपर जाने का पोटेंशियल रखता है। इसी वजह से इस तरह के Price prediction हमें देखने को मिलते हैं और एक्सपर्ट्स की काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें हैं यहाँ पर polkadot से रिलेटेड। अब यहाँ पर मैंने ये क्यों कहा कि इस कॉइन में लॉन्ग टर्म के हिसाब से इन्वेस्ट करने का ये आखिरी समय है, क्योंकि यहाँ से आपको ये कॉइन सोलाना जितना पंप होता दिखाई देगा। यानी कि अगर बुलरन आने पर ये कॉइन अपने एक्सपेक्टेड Price prediction को टच कर लेता है, यानी कि जिस तरह से बताया जा रहा है कि हंड्रेड डॉलर्स को भी अगर ये मिनिमम टच कर लेता है, तो क्या आप यहाँ पर वो प्रॉफिट गेन कर पाएंगे जो आप इस समय पर गेन कर सकते थे अगर आप आज की डेट में इस कॉइन में इन्वेस्ट करते तो। क्योंकि आज की डेट में आप इस कॉइन का Price नोट कर सकते हैं सिक्स पॉइंट एट फाइव डॉलर्स के आसपास है और यहाँ पर कोई भी पॉसिबिलिटी नहीं है कि बुलरन आने के बाद जब मार्केट में फिर से बेरिश ट्रेंड शुरू होगा, फिर से मार्केट क्रैश हो जाएगा, उस समय पर यहाँ पर आप इतने मिनिमम पॉइंट पर polkadot को कभी भी नहीं देख पाएंगे। यहाँ पर इसके ऑल टाइम ग्राफ की तरफ अगर हम ध्यान दें तो क्लियरली ये जो सिचुएशन थी जहाँ पर इसने लगभग दो से ढाई साल के बेरिश मार्केट को फेस किया, ये जो सिचुएशन है ये फिर से दोबारा नहीं आएगी। इस Price पॉइंट पर आपको कभी भी polkadot आगे चलकर टच होता नहीं दिखाई देने वाला है। ये कॉइन एक अच्छा खासा पोटेंशियल रखता है और 2025 का बुलरन इसके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें ethereum का ईटीएफ अप्रूव होगा, एक्सपेक्टेड है कि डॉट का भी ईटीएफ आपको अप्रूव होता दिखाई दे सकता है, जहां पर काफी सारे सेंटिमेंट्स पॉजिटिव होते दिखाई देंगे और हर एक पोटेंशियल altcoins के ईटीएफ एक्सआरपी के साथ साथ अप्रूव होते दिखाई दे सकते हैं। इस तरह की चीजें आपको देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पर ये तो बहुत ही लंबी बात है, लेकिन फिलहाल की जो सिचुएशन है ये सिचुएशन लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए सबसे सही है। दोस्तों यही थी हमारी आज की अपडेट polkadot coin से रिलेटेड। होप आपको मेरे इस वीडियो ने polkadot से रिलेटेड करंटली सारी इन्फॉर्मेशन दी होगी, क्योंकि यहाँ पर टू पॉइंट ओ Upgrade आ चुका है और इस Upgrade का बहुत ही अच्छा इफेक्ट हमें डॉट के Price पर देखने को मिला, जहां पर इसका Price पिछले एक साल के अंदर इस न्यूज के आते ही 18% की ग्रोथ दिखा चुका है और यहाँ पर 2023 के एंडिंग में ही इसके Price में हमें ऑलमोस्ट 110% की ग्रोथ देखने को मिली। तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से ये कॉइन काफी ज्यादा रिकमेंडेड है। इसी तरह की अपडेट्स के साथ जुड़े रहने के लिए आप हमारे चैनल द crypto Byte को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही में यहाँ पर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर हम प्रीमियम सिग्नल्स आपके लिए अब फ्री में लेकर आ चुके हैं। यहाँ पर आपको crypto से रिलेटेड सारी अपडेट्स, न्यूज और गॉसिप्स टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। तो इस ग्रुप का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप जाके ज्वाइन जरूर करें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे crypto की नई अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।